तो पिछली बार हमने अपने वार्डन की फाइट करवाई थी अलग अलग डिफरेंट मॉब्स के साथ, जो कि एकदम म्यूटेंट वाले भी थे। लेकिन आज की इस वाली वीडियो में हमारा जो वार्डन है गाइस वो खुद ही म्यूटेंट बन गया और अब वो म्यूटेंट वाले मॉब्स के साथ फाइट करने वाला है। एंड देखते हैं गाइस क्या हमारा म्यूटेंट वार्डन इनके सामने पावरफुल है या फिर mutant mobs. तो फिर गाइस बहुत ज़्यादा मजा आने वाला है, तो जल्दी से जल्दी इस वीडियो को लाइक कर दो फटाफट से, एंड चैनल पर जो लोग ने जल्दी सब्सक्राइब कर लो। और राइट सो गाइस ये रहा अपना फाइट करवाने वाला तगड़े वाला मैदान। बट अभी इसके अंदर एक चीज़ की कमी है, क्योंकि लास्ट टाइम गाइस यहाँ पर एक नॉर्मल वाला वार्डन आया करता था, बट अब आने वाला है खतरनाक वाला म्यूटेंट वार्डन। देखना चाहते हो? लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक करना पड़ेगा, तो जल्दी से लाइक करो। एंड अभी थ्री टू वन एंड ये देखो गाइस कितना ज्यादा पावरफुल है और तगड़ा दिख रहा है भाई साहब। इसके हाथ भी एकदम मोटे मोटे हो चुके हैं और एकदम पूरी पावर वाली मसल्स आ चुकी है। एंड नॉर्मल वाला वार्डन ये छी भाई साहब कितना छोटा लग रहा है ये, और ये देखो भाई साहब लार्ज वाला। तो फिर गाइस रेडी होना, बहुत मजा आने वाला है फटाफट से। तो अभी इनको ग्राउंड के बाहर निकालते हैं, आज इनका कोई काम नहीं है, चलो भाई बाहर जाओ। Okay so guys round number one होने वाला है mutant skeleton versus mutant warden. चलो मैं बाउंड्री हटाता हूँ यहाँ पर से एंड लेट्स गो भाई। फाइट इन दोनों की चालू हो चुकी है और, और ये हमारा वार्डन भाई, एक सेकंड ना, इसकी लुक देखो भाई क्या ही तगड़ा लग रहा है यार, इतने खतरनाक मसल्स। अरे भाई स्केलेटन गया भाई, स्केलेटन पिल चुका है पहले पहले टर्न में ही। एंड स्केलेटन अभी भी इनको ठोके जा रहे हैं, बट हमारे वार्डन की हेल्थ तो बस थोड़ी सी कम हुई है अभी तक। और ये दोनों के दोनों स्केलेटन्स भाई साहब एक एक बार मर के उठ चुके हैं, मतलब इनके पास बस सिर्फ एक ही चांस है वार्डन के सामने जीतने के लिए, उसके बाद ये खुद भी पिलने वाले हैं यार। ये देखो भाई, भाई स्केलेटन है ना तो एरो चलाना भाई, ये क्या कर रहा है यार, ये देखो भाई, मतलब पंच से मारे जा रहे हैं उसको वार्डन को। फिलहाल के लिए तो गाइस ऐसा क्यों लग रहा है कि हमारा वार्डन हारने वाला है, क्योंकि वार्डन का पंच इतना ज्यादा बड़ा है कि भाई वो स्केलेटन के ऊपर से चला जा रहा है और स्केलेटन को कोई भी डैमेज नहीं पड़ रहा। ओके तो भाई स्केलेटन को तो कुछ भी नहीं हो रहा है, लेकिन हमारे वार्डन की हेल्थ थोड़ी सी भी नहीं बची और वार्डन खत्म हो गया। और भाई ये गेम बिल्कुल ब्लैक क्यों कर दिया यार। Okay so guys next round होने वाला है म्यूटेंट वार्डन वर्सेस चार हाथ वाला एंडरमैन। लेट्स गो यार। एक सेकंड भाई, भाई वार्डन कितने ज्यादा स्पीड में आ गया। एक सेकंड भाई थोड़ा आराम से, ये क्या हो गया एंडरमैन को? अबे चार हाथ वाला एंडरमैन ने अपना पहला वाला रूप प्रकट कर दिया भाई। और अभी छोटे छोटे एंडरमैन आ चुके हैं, इसका मतलब कि इस बड़े वाले वार्डन ने गाइस हमारे एंडरमैन की बैंड बजा दी और वो एकदम गायब हो चुका है यहाँ से। हमारा वार्डन बहुत ज्यादा पावरफुल है, लेकिन एक सेकंड भाई इसकी एचपी थोड़ी सी कम होती जा रही है भाई, हारियो मत यार प्लीज। एंड अभी एक बार फिर से म्यूटेंट वाला एंडरमैन आ चुका है और भाई ब्लैक ब्लैक हो गई स्क्रीन, इसका मतलब कि क्या एंडरमैन मरा या फिर वार्डन मरा। चलो फटाफट से मिल्क पीते हैं। एंड एक सेकंड भाई दोनों के दोनों खत्म, एंडरमैन के साथ साथ हमारा म्यूटेंट वार्डन दोनों खत्म हो चुके हैं भाई। ये वाला मैच तो गाइस टाई हो जाता है, क्योंकि ये देखो यार दोनों मर चुके हैं। अब मैं किसको विनर बोलूं, अपने आप को ही विनर बोल लेता हूं, क्योंकि आप लोग तो बोलने से रहे कमेंट्स में भी। आप लोग क्या है कमेंट भी नहीं करते हो आजकल, Instagram पर भी फॉलो करना बंद कर दिए, मतलब फाइव थाउजेंड फॉलोअर्स करवाओगे कि नहीं करवाओगे भाई? ओके गाइस तो जो नेक्स्ट वाला राउंड होने वाला है वो होने वाला है mutant warden versus mutant creeper. भाई साहब ये वॉल कूद कर ही उधर चला गया। एक सेकेंड यार भाई दीवार को तो तोड़ने दो भाई। <laughs> अबे पहले ही फाइट चालू कर दी भाई, थोड़ा आराम से लड़ी हो यार भाई, किसी को मौका ही नहीं मिलने दे रहे हैं ये। बट वेट भाई, वार्डन तगड़ा डैमेज कर रहा है यार क्रीपर को। और यहाँ पर छोटे छोटे क्रीपर्स भी आ चुके हैं क्या? अबे भाई ये लापता हो गए क्या बच्चे इस क्रीपर के, ये कहाँ से आ गए भाई? इनको घर छोड़ के आना पड़ेगा, निकलो यहाँ से, छोटी सी जगह में से बाहर जाओ। एंड भाई ये क्या हो गया? अबे यार ये वार्डन मुझे कुछ देखने नहीं दे रहा है भाई। क्रीपर खत्म यार, कुछ समझ में ही नहीं आया क्या हुआ भाई क्या नहीं। बट क्रीपर हमारा मर चुका है। इसका मतलब कि गाइस ये वाला राउंड हमारा म्यूटेंट वार्डन जीत चुका है, जो कि भाई काफ़ी ज़्यादा तगड़ा दिखता है यार देखने में, एक बार देखो तो भाई। ओके गाइस, तो अब ये वाले राउंड के लिए एकदम तैयार बैठना, क्योंकि ये राउंड होने वाला है mutant wither versus mutant warden. ये अभी तक का सबसे कड़क वाला राउंड होने वाला है। एंड लेट्स गो भाई, बाउंड्री में ओपन करता हूँ यहाँ पर से। भाई बाउंड्री ओपन करने से पहले ही फाइट स्टार्ट कर दी है। एंड एक सेकेंड भाई, मैदान का इन्होंने क्या करके रख दिया भाई, गड्ढा बना दिया है। म्यूटेंट विदर भाई कमांड ब्लॉक्स के मदद से यहाँ पर लाइटनिंग बरसाया जा रहा है, जिससे कि गाइस वार्डन को बहुत ज्यादा डैमेज पड़ रहा है। कम से कम इसकी आधी हेल्थ तो उतर चुकी है, बट अब ये विदर कुछ अटैक नहीं कर रहा है। लगातार लाइटनिंग बरस रही है हमारे वार्डन पे। अरे वार्डन कर क्या रहा है भाई, इसको मार जल्दी, पंच मार भाई, पंच मार इसे, मेरे जैसे मुक्के मारो इसको यार, फटाफट मार। वार्डन कुछ कमाल कर भाई, कुछ कमाल करेगा तो पाँच रुपये वाली डेयरी मिल्क मिलने वाली है इसको, पाँच रुपए की। अब देखो गाइस थोड़ी सी स्पीड आई है हमारे वार्डन में, बट ये वार्डन मुझे लगता है गाइस कुछ भी नहीं कर पाने वाला है, क्योंकि विदर भाई ऑलरेडी बहुत ज़्यादा पावरफुल ठहरा है यहाँ पे। ये देखो एक सेकेंड भाई, इन दोनों के सामने मैं कितना छोटा सा हूँ। ये भाई हम तो बच्चे लग रहे हैं यार। मुझे ग्राउंड के बाहर चलो भाई, इनके बीच में नहीं पड़ना मेरे को। एंड बस हमारे वार्डन का खेल भी बस कुछ दो मिनट का बचा है, एंड वो भी नहीं बचा है भाई, खत्म खेल। फिर गाइज इस वाले राउंड का तो क्लियरली विनर है हमारा म्यूटेंट वाला wither. Okay so guys next round होने वाला है म्यूटेंट वार्डन वर्सेस पांच म्यूटेंट स्नो गोलम। एंड एक सेकेंड भाई, ये मेरे बोलने से पहले ही फाइट स्टार्ट कर देते हैं, मतलब मेरा कोई मतलब ही नहीं है यहाँ पर। भाई क्या कांटे निकाल के मार रहे हैं इसको, ये देखो भाई साहब बर्फ ही बर्फ उछाले जा रहे हैं इसके ऊपर। एंड हमारे वार्डन की हेल्थ भी काफी ज्यादा कम होती जा रही है। भाई साहब अबे डट जा भाई दो मिनट तो, एक सेकंड, लगातार बर्फ निकाले जा रहा है। इन बंदों के पास ना पूरी की पूरी स्ट्रेटेजी है, ये देखो भाई आराम से मतलब मिल मिलकर इसको मारे जा रहे हैं वार्डन को। एंड एक स्नो गोलम अभी कम हो चुका है, लेकिन अभी भी गाइस चार बाकी है। यार वार्डन मर जाना भाई प्लीज। वैसे मैं वार्डन की साइड हूँ कि गोलम की साइड मुझे खुद नहीं पता। एंड एक सेकंड, सर्वाइवल में होके फ्लाई कर रहा हूँ। एंड इसी के साथ हमारा वार्डन भी खत्म हो चुका है। एक सेकंड भाई, कोई उजाला करो यार प्लीज। ये देखो गाइस हमारे गोलम्स अभी तक जिंदा है और वार्डन मर चुका है। इसका मतलब गाइस ये वाला राउंड भी हमारा वार्डन हार चुका। क्या करे भाई, मतलब इतना कमजोर है यार ये वार्डन। गाइस दिल को थाम के बैठना, क्योंकि अब आने वाला है हमारा विदर स्केलेटन वर्सेस वार्डन वाला फाइनल मैच। एंड एक सेकंड भाई उठ, हेलो भाई, फाइट करनी है कि नहीं करनी है भाई? ऐसा मजाक मत करो यार मेरे साथ, एकदम मतलब मैदान में उतर के भाई ये बंदा सो रहा है। या फिर गाइस यूं कह लो हमारे वार्डन ने इसकी चटनी बना दी है पहले से ही। भाई ये वार्डन एक भी राउंड जीतेगा कि नहीं जीतेगा भाई, मेरी नाक बचा ले यार। मुझे लगता है भाई ये विदर स्केलेटन इसको आराम से मार देने वाला है। नहीं मतलब हम कर क्या रहे हैं यार यहाँ पे, मैं वार्डन को लड़वा रहा हूँ और वार्डन हार ही जा रहा है बार बार। लगता है गाइस हमारे वार्डन ने बॉर्नविटा बिल्कुल भी नहीं पिया, क्योंकि क्योंकि हर राउंड हार रहा है भाई, एक दो हो तो चलेगा। ओके तो गाइस अब जो राउंड होने वाला है ना वो खतरनाक होने वाला है, क्योंकि ये देखो भाई साहब एल्डर म्यूटेंट गार्डियन एंड उसी के साथ म्यूटेंट वार्डन भाई। चलो गाइस मैं तो बहुत एक्साइटेड हूँ क्योंकि एल्डर गार्डियन क्या करने वाला है वार्डन के सामने। और ये देखो भाई लाइटनिंग की बरसात करने लगा है यार हमारा गार्डियन, पानी के अंदर रहने वाला प्राणी भाई बिजली गिराना कब से सीख गया। ये देखो भाई आसमान से गिरा गिरा कर इन्वर्ट कर रहे हो यार बिजली को। एक सेकेंड वेट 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 भाई, ये देखो ये देखो भाई हमारे वार्डन के ऊपर बिजली तो गिरी रही है, साथ साथ में एल्डर गार्डियन उसकी बिजली में गिरकर खुद ही जल रहा है यार। मतलब कॉमेडी शो चल रहा है क्या भाई, कोई यहाँ पर कोई सीरियसली फाइट कर ही नहीं रहा है भाई। वार्डन की हेल्थ फिर से कम है क्योंकि हमारा गार्डियन बहुत खतरनाक वाली बिजली गिराया जा रहा है। ओके सो गाइस नेक्स्ट वाला राउंड काफी ज्यादा फनी होने वाला है क्योंकि ये देखो भाई वार्डन वर्सेस म्यूटेंट गोट, मतलब भाई म्यूटेंट वाली बकरियां भी होती है। ये देखो भाई कितनी ज्यादा बड़ी है। एंड एक सेकेंड, वार्डन को पेलना भी चालू कर दिया है। ओ हेलो भाई ये क्या कर रही है भाई, साइड में जाना अपने फ्रेंड की मदद कर भाई, क्या कर रहे हैं यार। इस समय वार्डन हार जाने वाला है। एक गोट को तो वार्डन ने मार भी दिया है एंड अब बची गाइस ये दूसरी वाली जो कि इधर कोने में दुबक के बैठी हुई है। एंड वार्डन भी आराम आराम से जा रहा है, गोट भाग रही है लेकिन वार्डन से नहीं बचने वाली। और हमारे वार्डन ने भाई साहब कितने तगड़े वाले पंच बना बना के इस वाली गोट का भी अंतिम संस्कार कर दिया भाई। मतलब इतने सारे राउंड्स में से अब जाके गाइस हमारा वार्डन जीता है। इसी के लिए फटाफट से सब्सक्राइब तो बनता है, तो जल्दी सब्सक्राइब कर दो। ओके सो गाइस ये वाला ना राउंड ना सबसे ज़्यादा फनी होने वाला है क्योंकि अभी देखो मैं दिखाता हूँ, पहले वार्डन यहाँ से हटाते हैं एंड अब देखो भाई साहब यहाँ पर frog versus mutant warden. And frog भी गाइस ऐसी वैसी छोटी सी नहीं है, एकदम म्यूटेंट वाली फ्रॉग है। एंड एक सेकेंड भाई, फ्रॉग नहीं टिकने वाली वार्डन के सामने, कुछ भी हो जाए, क्योंकि इन मेंढक के पांच दोस्तों में से गाइस एक शहीद हो चुका है और अभी तीन यहाँ पर आराम से लड़े जा रहे हैं। भाई लड़ो लड़ो जल्दी। एंड हमारा वार्डन भाई काफी अच्छी तरीके से इनकी कुटाई करे जा रहा है यार, मतलब बहुत जल्दी जल्दी मार रहा है। ओके तो गाइस नेक्स्ट वाला राउंड होने वाला है mutant blaze versus mutant warden. And एक सेकेंड भाई साहब ये ब्लेज है कि क्या है, पूरी की पूरी ब्लेज रोड दिख रही है भाई, ये अलग ही नमूना है यार। एक सेकेंड, और इधर वाला ब्लेज मर भी चुका है भाई, ये क्या चीज़ है। दूसरा वाला ब्लेज यहाँ पर छुपा हुआ है और ये भी मरने वाला है। और तीसरा वाला ब्लेज भाई पीछे ही खड़ा हुआ है, बट ये अभी कुछ कर नहीं रहा है शायद से। क्या कर क्या रहा है यहाँ पर, एक ओवर एक्टिंग की दुकान भाई।
ऐसा गोल गोल घूमता ही रहेगा कि अटैक भी करेगा। एंड ये वाला म्यूटेंट ब्लेज भी खत्म हो चुका है। इसका मतलब कि गाइज हमारे हमारे वार्डन ने अभी के अभी चार राउंड जीत लिया है, क्योंकि गाइज ये सब के सब नॉर्मल बंदे थे। ओके सो गाइज नेक्स्ट वाला राउंड होने वाला है mutant piglin versus mutant warden. और इस वाले युद्ध के अंदर देखना है कि गाइस कि कौन जीतने वाला है, क्योंकि सबसे ज़्यादा पावरफुल यहाँ पर म्यूटेंट पिगलिन ही है। बट एक सेकंड, ये वाला पिगलिन भाई एक बार मर चुका है एंड फिर से रिस्पॉन हो जाता है यार। और इन वाले म्यूटेंट मॉब्स की पावर ही गाइस ये वाली है कि ये एक बार मरने के बाद फिर से जिंदा हो जाते हैं यार। अगर वार्डन तेरे में कुछ पावर है तो अभी के अभी दिखा दे, वरना भाई तू मरने वाला है। एंड अब ये वार्डन ख़त्म हो चुका है, लेट्स गो. एंड इस वाले राउंड का विनर भी गाइस हमारा सामने वाली टीम का बंदा ही है, जो कि है हमारा म्यूटेंट वाला पिगलिन। क्यों भाई जीत गया है, कैसा लग रहा है? <laughs> लेकिन फिर भी गाइस अगर इस वाली वीडियो के अंदर मजा आया तो जल्दी से जल्दी वीडियो को लाइक कर दो। And shout out to Viraj Vaghela 99 जिसने मुझे Instagram पर फॉलो किया। अगर आप लोग को भी शाउट आउट चाहिए ऐसा है तो आप भी जल्दी से जाके Instagram पर फॉलो कर लो।